जब भी मैं ऑफिस से घर आता तो घरवाले मुझसे कहते कि तुम्हारी पत्नी घर का कोई काम नहीं करती और भी शिकायत करने लगता। मुझे भी ऐसा ही लगने लगता तो मैं भी पत्नी को ताने मारने लगा कि आखिर तुम करती क्या हो सारा दिन, कपड़े बर्तन घर की साफ सफाई तो काम वाली कर जाती है, बस लेटी ही रहती हो। एक दिन रोज़ रोज़ की बातों और शिकायतों से परेशान होकर मैंने अपनी पत्नी से चार महीने का बच्चा छीन लिया और उसे उसके मायके छोड़ आया। पत्नी के मायके जाने के बाद की मेरी पहली रात मेरे पास कोई मुझे अपनी शरारतों से उसे हंसने वाला नहीं था। मेरा बेटा ज़रूर था जिसे मैं अभी अभी फीडर देकर सुलाया था। दूध पिलाने से लेकर बच्चे को सुलाने तक मुझे क्या क्या करना पड़ा, मैं उसका विवरण करना चाहता हूँ। मैं उठा और रसोई घर गया। फीडर को धोकर चूल्हे पर पानी चढ़ाया और फीडर को उबाला। पाउडर का दूध बनाने के लिए पानी को थोड़ा सा गर्म किया, उसमें पाउडर डाला, तब कहीं जाकर एक फीडर तैयार हुआ। दूध पिलाने के बाद मैं अपने बेटे को कंधे से लगाकर थपकी लगाता रहा ताकि उसका दूध हजम हो जाए। फिर पैम्पर बदलने के लिए उसको लेटा दिया तो पता चला कि बच्चे ने पखाना किया है। उसको बाथरूम में ले जाकर साफ करके आया तो बच्चे ने दूध की उल्टी कर दी। मैं नहीं जल्दी से उसको साफ़ किया और फिर डायपर पहना दिया और उसको झूला झुलाकर सुलाने लगा। अपने लिए दूध गर्म करके उसे ठंडा होने के लिए फ्रिज में रख दिया। वह होती तो मिल्क शेक बनाकर देती। <clears throat> सोचने लगा कि अब इतने सारे झमेले में कौन पड़ेगा, अभी रोटी पकाकर खा लूँगा, लेकिन आटा, अभी तो आटा भी लगाना है। साल <clears throat> सालन पका हुआ था, बस उसे प्याली में डालकर ओवन में ही गर्म करना था। सोचा खाने से पहले बेड पर बिखरा हुआ सामान उठा लूँ। पैम्पर, खिलौने, फीडर और मेरा बिखरा हुआ सामान सबको अपनी जगह पर रख दिया। फिर अचानक याद आया कि रोटी बनाने लगूंगा तो बस बहुत समय लग जाएगा, अभी तो कपड़ों को प्रेस भी करनी है। अभी शर्ट को प्रेस कर ही रहा था कि बेटा उठ गया। मैंने बेटे को उठाया और थपकी लगाते हुए सुलाने लगा। फिर झूले में डाला और झूला झुलाने लगा। भूख से मेरा बुरा हाल था। बड़ी मुश्किल से बच्चे को सुलाया और जोमेटो से खाना ऑर्डर किया। आधे घंटे बाद खाना मेरे सामने था। मैं बड़े बड़े निवालों में खाना ख़त्म कर दिया, क्योंकि मैं जानता था कि अगर बेटा फिर से जाग गया तो मेरा खाना ऐसे ही पड़ा रहेगा और फिर से गर्म करने में बहुत समय लगेगा। मैं सोने लगा। शायद मेरी पत्नी भी ऐसे ही करती होगी, पता नहीं उसे समय पर खाना खाने को मिलता होगा या नहीं। घड़ी में ग्यारह बजे थे। मैं बहुत थक गया और खाते ही बिस्तर पर लेट गया। अपने आप में ही बड़बड़ा रहा, था, निशा, अलमारी से चादर निकाल कर दे दो प्लीज़, मुझे बहुत नींद आ रही है। फिर ख्याल आया कि वह तो यहाँ नहीं है, वह होती तो चादर निकाल कर उड़ा देती। अब खुद ही अलमारी से चादर निकालनी पड़ेगी। अभी मैं इतना सोच ही रहा था कि बिजली चली गई और पंखा बंद हो गया। इससे पहले कि मेरा बेटा गर्मी के कारण जाग जाए और रोने लगे, मैं झटके से बेड से उठा और उसकी हवा करने लगा। मुझे नींद के झोंके आ रहे थे, लेकिन मेरे बेटे को हवा करनी भी ज़रूरी थी, नहीं तो वह जाग उठेगा। एक बजे बिजली आई और मैं तुरंत ही सो गया। दो बजे बेटे के रोने की आवाज़ से मेरी आँख खुली। अचानक गहरी नींद से <clears throat> जो मेरे सर में दर्द होने लगा, मुझे भूख लगी थी। मैं सुस्ती से उठा और डब्बे का दूध बनाकर पिलाया। ढाई बजे के करीब बेटा सो गया और मैं भी उसके बाद सो गया। बेटा कब जगा, कब तक रोता रहा, मुझे कुछ नहीं मालूम। जब सुबह आठ बजे मेरी आँख खुली तो पैम्पर से गंदगी निकलकर बाहर बेडशीट पर लग गई थी। उसको जल्दी से बाथरूम में ले जाकर साफ़ किया। उसके बाद बेडशीट को धोया, बच्चे को दूध पिलाया और दूसरी बेडशीट बिछाई। इतना करने तक साढ़े नौ बज चुके थे। मैं रोज़ नाश्ते में दही खाता था, जिसे मेरी पत्नी नेहा घर में ही बनाती थी, मगर कैसे बनाती थी और कब बनाती थी यह मुझे नहीं पता। वे लोग जो मेरे घर आने पर मेरी पत्नी की शिकायतें करते थे, उनमें से किसी ने मुझे एक कप चाय तक नहीं पूछा। मैंने कुछ चाय बनाने के लिए बर्तन में दूध डाला और सोचने लगा कि ऐसा कौन सा समय होगा जब निशा व्यस्त नहीं थी। मेरी सेवा में भी उसने कोई कमी नहीं आने दी। घर में सिर्फ तीन काम ही तो नहीं थे जिनके लिए मैंने नौकरानी रखी थी। एक बच्चे को संभालना ही काफ़ी था उसे थकान से चूर होने के लिए, लेकिन वह तो मुझे समय पर खाना देती, मैं थक जाता तो मेरे पाँव दबाती, मैं उदास होता तो मुझे हंसाती। अगर मुझ पर काम का दबाव होता या मैं परेशानी में होता तो वह मेरा हौसला बढ़ाती। यही सोचता रहा कि दूध उबलकर स्लिप पर आ चुका था। मैं धीरे धीरे सिर्फ कपड़ा लगाने लगा और अन्य भरे प्रश्नों को सोचने लगा जो निशा से पूछता करता था कि तुम करती क्या हो सारा दिन, तुम्हारा बदन क्यों इतना दर्द करता है, तुमने कौन सा पहाड़ उठाया जो इतनी थक जाती हो। मेरे ताने सुनकर वह करवट लेती और शायद आंसू बहाती। मैं जालिम इंसान ने उसकी परवाह ही नहीं की और फिर थोड़ी देर बाद खुद ही करवट बदलकर मुस्कुराकर मेरा चेहरा अपनी ओर करती और मुझसे कहती, I love you, तो मैं भी मुस्कुरा देता हूँ और बहुत जिद करने लगती कि तुम भी मुझे I love you to कहो ना। मुझे निशा की प्यारी प्यारी शरारतें याद आने लगी। सुबह के दस बज गए थे और नींद पूरी न होने के कारण ऑफिस से छुट्टी ले ली थी और वह सब लोग अपने अपने कमरों में बैठे थे जो मुझे कल ही कह रहे थे कि तुम्हारी पत्नी घर का कोई काम नहीं करती, चाय नाश्ता पूछना तो दूर की बात है।
मैं किन की बातों में आकर अपनी प्यारी पत्नी को अपने से दूर कर दिया। मैं सोचने लगा कि अगर पति पत्नी में कोई गलतफहमी हो जाए या कोई झगड़ा हो जाए तो उन्हें खुद को ही सुलझाना चाहिए, ना कि किसी और को बात सुनाई चाहिए। मैंने अपने बच्चे को गाड़ी में लेटाया और गाड़ी उन रास्तों पर दौड़ाई जो रास्ते मुझे हमेशा के लिए मेरी निशा के साथ जोड़ने वाले थे। वहाँ पर पहुंचकर मैंने दोनों हाथों से निशा से माफ़ी मांगी। ओ ओ निशा, ओ मेरी निशा, तुम कितनी अच्छी कैसे हो सकती हो? तुमने मुझसे कोई शिकायत ही नहीं की और खुशी खुशी मेरे साथ वापस आ गई। प्यारे दोस्तों, अपनी पत्नी को समय दे, उसका आदर सम्मान करे, उसे प्यार करे। वह अपने माता पिता, अपने बाबुल का आंगन छोड़कर आपके साथ बिल्कुल नए परिवार में अपना जीवन बिताती है। वह आपसे बिना वेतन के लिए आपकी और आपके माता पिता की सेवा करती है। बिना लालच के आपके और आपके बच्चे का और अन्य परिवार वालों का ध्यान रखती है। इसलिए किसी के बहकावे में आकर अपनी पत्नी से लड़ाई ना करें। वह घर वालों की बातों में आकर उसे ताने ना दे। अपनी पत्नी की प्रॉब्लम को समझे और उसका साथ दे। पति पत्नी का रिश्ता एक गाड़ी के दो पहिए जैसा है। जैसे दोनों पहिए में बैलेंस बनाकर गाड़ी चलती है, ऐसे ही पति पत्नी मिलकर घर को चलाते हैं। तो आज की कहानी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर करना। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।